नमस्कारम, आप सभी को पता ही है कि दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर है arvind kejriwal जी, उनको enforcement directorate ने अरेस्ट किया है, जो एक बहुत ही चर्चित घटना बन गई है और ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी है। तो ये अरेस्ट उनके अगेंस्ट चल रहा एक एक्साइज पॉलिसी की केस की कनेक्शन में हुई है। लेकिन हम इस सेशन में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ों पे नज़र रखेंगे। वो उसमें क्या है, पहला चीज़ तो ये है कि आ, ये जो अरेस्ट हुआ है वो enforcement directorate या ed की तरफ से हुआ है। तो ये ed है क्या, जो कि हमारे पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हाँ, कमेंट जरूर करना वीडियो को चलते हुए भी अगर कहीं पे डाउट आए। और दूसरी बात यह है, वीडियो को शेयर कर देना, लास्ट तक तो जरूर देखना है, ठीक है। तो enforcement directorate क्या है उसके बारे में हम जानेंगे, और ये जो केस हुआ है ये केस कौन सा है जिसकी वजह से उनको अरेस्ट किया गया है। और दूसरी तरफ से ये भी हम जानेंगे कि आज तक का ये केस का क्या डेवलपमेंट रहा और इसमें और कौन से लोगों को अरेस्ट किया गया था और अपकमिंग डेवलपमेंट हम क्या देख सकते हैं, ये सारी चीज हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ये enforcement directorate की, जो कि भारत का एक प्रमुख फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है। ये किसके अंडर है? ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत होती है। अब इसका मेन काम क्या है? इसका ये काम होता है कि जो इकोनॉमिक्स लॉज है उसको पालन करना और इकोनॉमिक अपराधों को पता लगा के उसका निश्चित करना। अब देखो, ed को आ, कई तरह की फाइनेंशियल क्राइम्स जैसे मनी लॉन्ड्रिंग, फिर फॉरेन एक्सचेंज लॉज, इसको वायलेट की जांच करने के लिए गठित किया गया है। तो मतलब ed क्या करता है, इकोनॉमी या फाइनेंशियल से रिलेटेड कोई भी घोटाला अगर होता है तो वो ed के अंदर आता है। जैसे कोई ऐसे क्रिमिनल केस या लॉज जैसे सीबीआई के पास आता है, वैसे ed फॉर द इकोनॉमिकल जो सेगमेंट है उनको देखभाल करने के लिए ed काम करते हैं। अब ed का पावर कहां से मिलता है, ed को पावर कैसे दिया गया है? सबसे पहले तो prevention of money laundering act जो कि 2002 में बनाया गया था, उसके तहत मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ी प्रॉपर्टी को ट्रेस करना, उसको टेम्पररीली अटैच करना और जो ऑफेंडर्स है उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन और प्रॉपर्टी कॉन्फिस्केशन को इंश्योर करना काम होता है under this first act. Second, अगर फेमा की बात करें जो कि है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, जैसे कि कैसे फॉरेन एक्सचेंज इंडिया में कैसे इसको लागू किया जाएगा, ये सारे चीज के लिए जो एक्ट बनाया गया है उसके तहत suspected foreign exchange law violation की जांच करना, एडजुडिकेट करना और लॉ को अगर कोई उल्लंघन करता है तो उन पे पेनल्टीज इंपोज करना ed का काम है। उसके साथ एफईओए होता है जो आप देख सकते हो, जो कि है 2018 का। इस एफईओ के तहत जो अगर कोई ऑफेंडर भाग जाते हैं, प्रॉपर्टीज को उनको उनका अटैच करना और उनकी प्रॉपर्टीज को सेंट्रल गवर्नमेंट के नाम करने का काम करना भी ed के हाथ में होता है। अब ed एक मल्टीडिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें Indian revenue service, Indian police service और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस मतलब आईआरएस, आईपीएस और आईएएस के जो ऑफिसर्स होते हैं वही शामिल होते हैं। साथ ही ed के अपने कैडर से प्रमोट हुए ऑफिसर्स भी इसमें काम करते हैं। ठीक है, ये जो एजेंसी है इसकी स्ट्रक्चर काफी वास्ट होता है और इसमें अलग-अलग रीजन्स के लिए जोनल ऑफिसर्स होते हैं। मानो कि जैसे दिल्ली में जो ed काम कर रहे हैं तो वहां पे दिल्ली जोनल ऑफिस से ये काम होगा। हर एक जोन का अपना हेड होता है और अगर ओवरऑल एजेंसी की बात किया जाए तो ओवरऑल एजेंसी का हेड Directorate ऑफ Enforcement होता है। बात समझ में आ गया? अब हम फिर से वापस आते हैं arvind kejriwal जी के केस में। अब कोर्ट ने ed को 10 दिन के लिए सीएम केजरीवाल जी की कस्टडी देने के ऑर्डर रिजर्व कर लिया है। अब पूरे मामले में ed का कहना यह है कि दिल्ली गवर्नमेंट की 2021 और 2022 की जो एक्साइज पॉलिसी है उनमें एलेज्ड करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। अब ed के मुताबिक आपके जो लीडर्स है इस पॉलिसी से, इस पॉलिसी मतलब पॉलिसी के अंदर कुछ ना मतलब कम से कम 100 करोड़ तक के किकबैक्स लिए हैं। अब केजरीवाल जी के नाम को ed ने चार्जशीट में कई बार मेंशन किया था और उनका कहना है कि जो एक्यूज्ड लोग हैं वो उन्होंने पॉलिसी फॉर्मुलेट करने के लिए केजरीवाल जी को कांटेक्ट किया था। अब ये जो अरेस्ट हुआ है वो कहां से हुआ है, कौन सी कोर्ट के द्वारा? This is not by Supreme Court, this is by Delhi High Court द्वारा। और उन्हें किसी भी तरह की इंटरिम प्रोटेक्शन डिनाई पहले कर दिया गया, फिर कुछ ही के बंदे मतलब, मतलब ही talk ask for the interim protection, लेकिन उनके कुछ ही घंटे बाद ये चीज देखा गया कि उनका अरेस्ट हो गया। अब आपका क्वेश्चन ये आता है कि ये दिल्ली liquor पॉलिसी केस होता क्या है। वैसे ये तो बहुत पहले से ही मतलब 2000 पॉलिसी, 2021 में जो पॉलिसी आया था दिल्ली गवर्नमेंट के एक नए एक्साइज पॉलिसी की इंप्लीमेंटेशन को लेकर ये पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसका मेन एम क्या था, अल्कोहल को सेल्स को मॉडर्नाइज करना और रेवेन्यू इंक्रीज करना। तो पॉलिसी के अकॉर्डिंग liquor शॉप जो होता है उनको प्राइवेटाइज किया गया था और जो लाइसेंसिंग क्राइटेरिया में उसमें एडजस्टमेंट किए गए थे। लेकिन ये पॉलिसी को लेकर कई तरह के कंसर्न रेज हुए। अब कैसे कंसर्न देखा गया कि सबसे प-, बड़ी बात यह है कि जहां से पैसा बढ़ाना था या ब-, बनाना था उसमें फाइनेंशियल लॉसेस और पब्लिक हेल्थ इंप्लीकेशंस देखा गया। अब 2022 में दिल्ली के जो चीफ सेक्रेटरी थे पॉलिसी को वायलेशन करने की रिपोर्ट में लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट, अ, मतलब वहां के जो, अ, जो चीफ सेक्रेटरी थे वो लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट को एक रिपोर्ट, रिकॉर्ड, रिपोर्ट दिया उन्होंने, जिसने सीबीआई प्रॉब की रिकमेंडेशन थी। अब रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पॉलिसी से एक्सिक्यूट को कुछ, अम, 580 करोड़ से ज्यादा फाइनेंशियल लॉस हो गया था, ये दिखाया गया।
अब ed का एलिगेशन क्या है? ये बोल रहा है कि पॉलिसी को इंटेंशनली लूप होल्स के साथ डिजाइन किया गया है ताकि आप लीडर्स को फेवर किया जा सके। मतलब ये बताया जा रहा है कि दिल्ली विधानसभा से जो पॉलिसी को बनाया गया उसमें ही खोट रखा गया है और उसमें इसलिए खोट रखा जा गया है ताकि जो आपके लीडर्स है या आम आदमी पार्टी के लीडर है उनको फेवर किया जा सके और जो सारे फॉर्म जो फॉर्मेशन है कार्टेल फॉर्मेशन को प्रमोट किया जाए। उनका यह भी कहना था कि आप लीडर्स ने liquor बिजनेस से किकबैक लिए हैं। जैसे कैसे कैसे किकबैक, किकबैक का मतलब क्या है, जैसे कि डिस्काउंट्स लेना, लाइसेंस फी वेवर्स लेना और कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के डिसरप्शन के दौरान रिलीफ के बदले में इन्होंने कुछ ना कुछ करप्शन क्रिएट किया था, ये इन्होंने बताया। अब आपके टॉप लीडर्स के बारे में अगर हम बात करें, जैसे मनीष सिसोदिया जी, फिर संजय सिंह जी, ये ऑलरेडी केस में इन्वॉल्व है। अब इनको छोड़कर भी I will definitely tell you about the most important faces जो इस मतलब इस केस के अंदर ऑलरेडी शामिल हुए हैं और जिनको पकड़ा गया है। जैसे कि आपको अभी अभी जैसे मैं बता बात कर रही हूँ arvind kejriwal जी के बारे में, जो कि चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली है। वैसे उन, उन्होंने क्लियरली बताया कि वो चीफ मिनिस्टर का जो डेजिग्नेशन है उससे आप इस्तीफा नहीं देंगे, कार्रवाई चलते जाए कोई बात नहीं। फिर हमारे दिल्ली के अंदर जो फॉर्मर डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे मनीष सिसोदिया जी, तभी के एक्साइज मिनिस्टर वो थे। मतलब ये पॉलिसी फॉर्मुलेशंस के पीछे अगर the head he was the person, तो उनको एक्यूज किया गया है कि ट्विकिंग करने के लिए पॉलिसी को, सो that उसको उसके थ्रू इलीगल अनड्यू फेवर्स मिले लाइसेंस होल्डर्स को, ठीक है। फिर आ, के कविता के बारे में अगर बात करें, she is not from AAP, लेकिन बीआरएस जो कि है भारत राष्ट्र समिति उनके लीडर है और फॉर्मर तेलंगाना चीफ मिनिस्टर जो कि के चंद्रशेखरन राव उनके बेटी है, उनको भी एक्यूज किया गया कि conspiring with the top AAP leader, ठीक है, पॉलिसी के फेवर के लिए उन, उन्होंने कॉन्स्पायर किया है जो टॉप आप लीडर है वो। इनको छोड़कर विजय नायर जी भी है जो कि आपके कम्युनिकेशन इंचार्ज थे और एलिजिडली इनको एक्ट किया, मतलब इन्होंने केजरीवाल के बिहाफ इन्होंने इस केस में एक्ट किया है और इन्वॉल्वमेंट दिखाया गया है, उन देखा गया है। अब केजरीवाल जी ने ed द्वारा भेजे गए आठ समन समन हुआ था इससे पहले, मतलब ये एरर से पहले आठ समन को उन्होंने इलीगली इलीगल और पॉलिटिकली मोटिवेट बताते हुए उन्होंने स्किप किया था। तो इस घटना ने देश भर में पॉलिटिकल जो डिस्कशन है उसका जन्म दिया है, जिसमें बहुत सारे लोग ये तो बोल रहे हैं कि ये जो अरेस्ट है ये बेसिकली एक पॉलिटिकल वेंडेटा है और जो जो गवर्नमेंट है उनके खिलाफ, मतलब गवर्नमेंट है उनकी जो ऑपोजिशन है उन उनको थोड़ा सा रुकवाने के लिए उनके उनके खिलाफ ये चार्जेस लगाया गया है। और दूसरी तरफ लोग इसे करप्शन के खिलाफ एक जरूरी कदम भी मान रहे हैं। मतलब there are two kind of opinion. तो हमारा काम ये है कि आपको न्यूज बताना। तो एक्चुअली ये जो प्रोसीडिंग होने जा रहा है इसके ऊपर अभी तो सभी का नजर है, हमारा भी नजर है, आप हम भी आपको अपडेट करते रहेंगे। तब तक के लिए जो जो इंपॉर्टेंट चीज आपको यहाँ से पता चला उसका नोट जरूर बना बना लेना। इस पीडीएफ को अगर आपको लेना है तो हमारे Telegram चैनल के साथ जुड़ना मत भूलिएगा। हमारे ऐप्स आ चुका है, उसमें भी आप प्लीज अपने आप को एनरोल कर लीजिए, because we want you to have a very very good preparation for your upcoming examination, चाहे वो State PSC के कोई एग्जामिनेशन हो, यूपीपीएससी, बीपीएससी, राजस्थान पीएससी, ठीक है, सारे अरे सबके लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो हमारे चैनल पे आके, हमारे ऐप पे आके। और बस आज के लिए इतना ही। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए please be a responsible citizen, अच्छे इंसान बनो एंड जय हिंद।